Morning with Farah.
Welcome back. ATV morning आप देख रहे हैं। I hope के राबिया फ्लावर अरेंजमेंट अभी कर रही हैं, जैसे ही मुकम्मल तैयार होगी तो आप उसको देख सकेंगे कि क्या डिस्प्ले आता है। लेकिन शुरू में हमने एक बात की थी, ओपनिंग में मैंने आपसे बात की थी और ये बात मैं बहुत ज़्यादा फील कर रही हूँ कि हमारे घरों में ना एक डिस्कनेक्ट है। हम लोगों को पता ही नहीं चलता कि दूसरा जो बंदा है वो किस दर्जे ज़हनी दबाव का, तनाव का शिकार है, परेशानी का शिकार है, मायूसी में चला गया है, डिप्रेशन हो रहा है उसको, वो किसी खौफ का, किसी एंग्जाइटी का शिकार है। वो दूसरा शख्स घर का, वो अगर बच्चे हैं तो ये बड़ी अलार्मिंग बात है, क्योंकि बच्चे जो हैं वो यूजुअली अपनी फीलिंग्स को बहुत ओपनली एक्सप्रेस भी नहीं करते, हम में से कोई भी नहीं करता। लेकिन हमें बड़ा ज़रूरत है इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कि हमें वक्त गुजारना है और एक दूसरे की फीलिंग्स को समझने की कोशिश करनी है, क्योंकि बेतर मुसलसल तवातर के साथ ऐसे वाक़यात हो रहे हैं। स्कूल कॉलेजेस में बच्चे जो हैं वो स्ट्रेस्ड आउट होते हैं, फ्रस्ट्रेट होते हैं, सुसाइड कर लेते हैं। घरों के अंदर कोई बात होती है वो अटैम्प्ट कर लेते हैं। सो हमें इसको किसी ना किसी तरह से रोकना है। सो इसमें देखना है कि कैसे हम मिलके एफर्ट कर सकते हैं। सो सबसे पहले तो मैं एक बहुत प्यारे से बच्चे से मिलवाऊंगी आपको, जो सिर्फ आपको भी देख के मिल के उतना ही अच्छा लगेगा जितना मुझे अच्छा लगा। अ, अल्लाह ताला अपने बंदों को ना हमेशा कुछ दे के और कुछ ले के आज़माता है। यही आज़माइश के दो तरीके हैं उसके। अगर मुझे और आपको कुछ मयस्सर है तो हमारा कोई कमाल नहीं है सिवाय इसके कि हमें कुछ दे के आज़माया गया है। और अगर हमारे पास कुछ नहीं है तो फिर उसका मतलब भी सिर्फ ये है कि हमसे कुछ लेकर हमें आज़माया गया है। सो ये प्यारा सा बच्चा जो है, इससे अल्लाह ताला ने एक बड़ी खूबसूरत नेमत जो है उसका मज़ा चखा कर वो ले ली, लेकिन इसके शुक्र का और इसकी हिम्मत का जो है वो हौसले का आलम जो है वो आप देखेंगे प्रोग्राम में कि इसने कैसे ज़िंदगी का सामना किया। सबसे पहले मेरे साथ हैं अम, Fawad, Fawad Hussain. अस्सलाम वालेकुम फवाद, कैसे हैं?
वालेकुम सलाम मैम, क्या हाल है? आप कैसी हैं? ठीक हैं?
बिल्कुल ठीक ठाक। फवाद ने मुझे प्रोग्राम शुरू होने से पहले बताया कि आपको पता है मैं आज से दस साल पहले आपको देखता रहा हूँ।
Yes ma'am, thank you so much.
हाँ, तो आपको It's good कि आपको दस साल पहले ही वाली ही मैं याद हूँ।
बिल्कुल मैम, हाँ हाँ।
वो ये, <laughs> ये मेमोरीज है ना, हम अपनी हमेशा वो दस पुरानी तस्वीरें जो है उसे लगाना पसंद करते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल मैम, आपको टेन इयर्स पहले मैंने देखा था और अभी किस्मत इस मोड़ पे आ गई कि मतलब मैं बिल्कुल अभी ब्लाइंड हो चुका हूँ, लेकिन मैं आपका अभी दिल की आंखों से देख रहा हूँ।
कोई बात नहीं, ये ये सबसे खूबसूरत आंखें हैं।
हम्म, yes ma'am, thank you ma'am.
You have got beautiful heart. हम हम Ahsan Afzal खान साहब उनके साथ बैठे हैं, आप पढ़ाते भी हैं और उसके साथ साथ आप टाइम मैनेजमेंट और बहुत सारे लाइफ स्किल्स के ऊपर जो है वो बात करते हैं और बच्चों को उस पर ट्रेन करते हैं।
जी अस्सलाम वालेकुम। Thanks very much for the invitation.
वालेकुम अस्सलाम।
बड़ी खुशी हुई है आपने मुझे यहाँ पर बुलाया और बात करने का मौका दिया। तो इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि आपके तमाम सवालों के जवाब दें और जो भी यहाँ पर प्रॉब्लम हम डिस्कस करें उसका कोई सोल्यूशन भी तलाश करें।
हाँ जी, हल निकल सके, बिल्कुल। और मेरी दो बहुत प्यारी सी ख़वातीन यहाँ पे मौजूद हैं। मल्टीपल ज़ाहिर रोल्स, ये बहनें भी हैं, माएँ भी हैं, बेटियाँ भी हैं, सो उस उस डायनामिक्स को तो समझती हैं। एकेडमिक्स में चूँकि यूनिवर्सिटीज़ में हैं तो बच्चों के जो पीयर प्रेशर्स हैं, उनके जो इश्यूज़ हैं, उसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करती हैं Javeria Shabbir. अस्सलाम वालेकुम जवेरिया, कैसी हैं आप?
अस्सलाम मैम।
आप वर्क प्लेस मैनेजमेंट देखती हैं और Student Counselor हैं, तो Student Counselor जो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट होता है यूजुअली स्टूडेंट्स का जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में जा रहे होते हैं, सो इस हवाले से हम आपसे जानेंगे।
जी। जी जी।
एंड Tayyaba Safdar मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम तैयबा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी ठीक हूँ, आप कैसी हैं?
आप Psychologist हैं या साइकेट्रिस्ट हैं?
जी, Psychologist हूँ मैं।
Psychologist हैं और आप भी बच्चों को काउंसलिंग सेशंस जो हैं वो,
जी जी, मेरे पास मेंटल हेल्थ इश्यूज़ के साथ जो स्टूडेंट्स होते हैं वो पर्सनल है या उनके एकेडमिक इश्यूज़ हैं या उनके फैमिली इश्यूज़ हैं, वो उनके साथ आ रहे होते हैं and they come up for counselling services.
right. So let me start with you then कि आपके ख्याल में क्या इश्यूज़ हैं, क्या मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं आजकल बच्चों के और क्या स्ट्रेसेस हैं उनके?
अच्छा, मोस्ट कॉमनली अगर हम देखें और एकेडमिक सेटिंग्स में देखें या अदरवाइज़ भी, तो स्टूडेंट्स या वैसे अदरवाइज़ जो यंग लोग हैं वो ज़्यादातर आते हैं स्ट्रेस के साथ, डिप्रेशन के साथ, रिलेशनशिप इश्यूज़ के साथ आ रहे होते हैं, एकेडमिक स्ट्रेस के साथ आ रहे होते हैं।
हम्म
और हम इसको इग्नोर नहीं करेंगे, लेकिन जो इकोनॉमिक स्ट्रेच है इस वक्त वो स्टूडेंट्स को भी इक्वली इफ़ेक्ट कर रहा है।
बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है स्टूडेंट्स को, एक्चुअली ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है।
जी, उनकी फैमिलीज़ हैं वो भी इस वक्त स्ट्रेस की सिचुएशन में है, तो अल्टीमेटली जो स्टूडेंट्स हैं वो भी उस चीज़ को एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं, घरों में देख रहे होते हैं कि सिस्टम में चेंज आ रहा है।
हाँ। हम्म हम्म
तो मोस्टली वो जब आते हैं तो फिर उनका एक लाइफ का एरिया डिस्टर्ब नहीं होता, उनके लाइफ के सारे सेक्शंस जो है वो इफ़ेक्ट हो रहे होते हैं।
हम्म
उनकी सोशल लाइफ देख ले, उनकी एकेडमिक लाइफ देख ले, उनकी पर्सनल लाइफ देख ले, उनके रिलेशनशिप्स देख ले, वो सब इक्वली इफेक्ट हो रहे होते हैं।
हम्म सही।
So when they come up to the psychologist तो वो सिर्फ एक इशू को रिपोर्ट नहीं कर रहे होते, मल्टीपल इश्यूज के साथ आते हैं।
हाँ। अच्छा, मुझे यकीन है कि बहुत सारे वालदैन, हर वालदैन अपने बच्चों को बड़ा प्रोटेक्टेड रखते हैं। मैंने भी हमेशा बड़ी कोशिश की कि अपने बच्चों को बहुत प्रोटेक्टेड रखूं, लेकिन अभी मेरा बड़ा बेटा जो है उसने मुझे कहा आपको क्या पता है कि कितना बुली हुआ हूँ मैं। तो मेरे लिए ये बात जो थी ना, मेरे धचका था एक बहुत बड़ा कि यार आप समझते हैं कि आपने अपने बच्चों को बड़ा, लेकिन ये बुली भी हो रहे होते हैं, पीयर प्रेशर भी बहुत ज़्यादा चल रहा होता है।
जी बिल्कुल।
ये बताइएगा कि जो बुलिंग का एलिमेंट है ये क्या है एंड पीयर प्रेशर जो है ये क्या है?
अभी recently I am dealing with two cases जिसमें बुलिंग के साथ आ रहे हैं और एडल्ट्स हैं, 21 22 एज है, लेकिन still they are unable to manage the this problem.
हम्म हम्म
और वो कहते ही है कि वी आर अंडर कॉन्फिडेंट, और जब ये कहा जाता है कि फैमिली से कॉन्टैक्ट, तो usually they come up with statement कि हमारी फैमिली हमें अंडरस्टैंड नहीं करती है, हमारे पेरेंट्स कहते हैं कोई बात नहीं है तो पहले भी होता था, या why you are so shy, why you are under confident, और वो उनको इस बात पे स्नब कर देते हैं रादर देन उनको सपोर्ट करने के।
हम्म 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 हम्म
तो समहाउ पहले वाकई कुछ सोशल सर्कल ऐसा होता था, पीयर्स का एक सपोर्ट होती थी, फैमिलीज़ की सपोर्ट होती थी, आपके सिग्निफिकेंट अदर्स होते थे फैमिली में, एक्सटेंडेड फैमिलीज होती थी, चचा ताया फुप्पो, ये सब लोग आपके एक साथ सपोर्ट सिस्टम था। ये वीक होता जा रहा है और समहाउ आप देखें कि कंपैरिजन्स बढ़ गए हैं।
हम्म
सोशल कंपैरिजन के लिए अब सोशल मीडिया हमारे पास है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है।
हम्म जी। हम्म
अब कंपैरिजन्स का लेवल इतना ज़्यादा है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा कि हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं।
जी।
तो उनकी स्टैंडिंग को भी हमने देखना है कि वो इनके स्ट्रेसेस है basically, these are the source of stressors.
ठीक है। ठीक है।
तो फिर वो जब आते हैं तो उनको फैमिली से डील करते हुए तो भी प्रॉब्लम हो रहा होता है कि वो कैसे बताए और कैसे डील करे वहाँ पे जाके।
हाँ। और ये जो वो मोस्ट अनफॉर्चुनेट पॉइंट, आप यकीन कीजिए मैं जो बातें यहाँ पे कर रही हूँ, I am saying it all from heart, कि ये जो एक एलिमेंट है ना कि फैमिली अंडरस्टैंड नहीं करती, यकीन कीजिए ये वो पॉइंट है। मुझे नहीं लगता कोई भी इंसान इस दुनिया से जाता है अनटिल एंड अनलेस वो अपने आप को बिल्कुल अकेला नहीं फील करता। आ, मतलब कई दफ़ा ऐसे हुआ, कोई बात हुई तो मैंने पूछा कि यार तुम्हें कोई याद नहीं आया जब तुम ये कर रहे थे कुछ भी, तो तुम्हें कोई याद नहीं आया?
हाँ,
तो कोई याद नहीं आता, क्योंकि जब आपको ये realisation हो ना कि आपका कोई you there someone who loves you, कोई आपका मुंतज़िर है, कोई आपसे बहुत प्यार करता है, तो आप उसकी खातिर भी जीते हैं।
exactly, you are all alone. हाँ,
लेकिन बच्चे जो हैं वो इन चीज़ों को भूलते हैं।
एग्जैक्टली।
अहसन साहब, ये तो एक चूँकि हम आपका क्या इसमें ऑब्जर्वेशन है कि क्या वजूहात बन रही हैं, और ये जो जिस फाइनेंशियल प्रेशर की हम बात कर रहे हैं, अब बच्चे क्यों फाइनेंशियल दबाव का शिकार होते हैं? ये दबाव तो वालिदैन के लिए मखसूस था कि वो उनकी फ़िक्रें थी हैं, अब बच्चे क्यों इस पे इतना परेशान हो रहे हैं?
आ, मैं समझता हूँ कि इसमें मल्टीपल रीजंस हैं जो इन्वॉल्व हैं बिहाइंड स्ट्रेस इश्यूज।
हम्म
एक तो ये है कि आ, ये एक इंडिविजुअल लेवल पर भी होता है और एक इज्तमाही लेवल पर भी इसको डील करना पड़ता है लोगों को।
हम्म
अब अगर आप हिस्ट्री देखें तो ये राइट फ्रॉम the beginning ऐसे केसेस आ रहे हैं जिसमें सेलिब्रिटीज़ भी शामिल हैं, पॉलिटिशियंस भी शामिल हैं, स्पोर्ट्समैन भी शामिल हैं, हर क्लास के लोग इस पर शामिल हैं जो जो सुसाइड सुसाइडल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहे हैं।
हम्म
आप हॉलीवुड की अगर हिस्ट्री देखें तो मोर देन 125 आपको सेलिब्रिटीज़ मिलेंगी जिन्होंने सुसाइड की।
ये बहुत बुरा ट्रेंड, हाँ जी, जो इन्होंने इसे एक्सेप्टेबल कर दिया।
और अभी रिसेंटली ये इंक्रीज़ हुआ है, जो डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है रिगार्डिंग 2029 ईयर, तो उसमें यह है कि आ, हर साल तकरीबन सात लाख से ज़्यादा लोग ख़ुदकुशी करते हैं पूरी दुनिया में।
हम्म हम्म
तो इस हिसाब से हर 45 सेकंड बाद दुनिया में किसी न किसी जगह पर एक बंदा ख़ुदकुशी कर रहा होता है।
हम्म
और अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में भी ये सिचुएशन अलार्मिंग है, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक ये जो लेस अर्निंग और मिडल अर्निंग इनकम वाले कंट्रीज़ हैं उसमें ये सुसाइड का जो ट्रेंड है, रुझान है, वो ज़्यादा है।
लेकिन क्यों है, मुझे ये बताइए कि हमारे यहाँ पर तो हमें तो कनात का भी दर्स दिया गया, आपको नहीं लगता, let me put it very straight, आपको नहीं लगता कि हमारे यहाँ ये जो एक दौड़ रेस शुरू हो गई है, मैंने बच्चियों के हाथ में ऐसे ऐसे मोबाइल देखे हैं, ऐसे ऐसे ब्रांड के कपड़े देखे हैं, और फैमिली बैकग्राउंड देखें तो समझ नहीं आती कि ये इनके पास ये कहाँ से आया, लेकिन जब वो एक बच्चा लेकर आ जाता है तो फिर दूसरे बच्चे उसे देख के फील करते हैं कि इसके पास तो ये है, हमारे पास नहीं है।
अब इसकी एक रीज़न जी। बिल्कुल।
अब वो बच्चा या बच्ची किन एक्टिविटीज़ में है जिनकी वजह से वो अपने जो भी उनके फैमिली मीन्स हैं उससे बियॉन्ड जाकर वो चीज़ें अफोर्ड कर रहा है। यूनिवर्सिटी या इदारा भी उसको नहीं उस तरह से देखते because वो कह देते हैं हमारा पर्सनल मैटर है। तो ये मामला जो हैं ये बच्चों में बहुत ज़्यादा एक पीयर प्रेशर का या एक आपस में मुकाबले का और एक टेंशन का ज़रिया बनते हैं।
अब इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो वो कहते हैं ना कि ignorance is bliss, at times ignorance एक नेमत होती है।
hmm हम्म
जब हम या आप छोटे थे तो हमें ज़्यादा मालूमात नहीं होती थी। अब बच्चों का क्या है कि बच्चे मेन स्ट्रीम जो ग्लोबल सोशल मीडिया है उससे लिंक्ड हैं।
हम्म हम्म
अब जो वो कंटेंट देख रहे हैं उनके पास एडवांस्ड और अपडेटेड पॉलिटिकल कंटेंट भी है, रिलीजियस कंटेंट भी है, एडल्ट कंटेंट भी है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी है, और वो सारे ये कंटेंट्स एक रील्स में, वीडियोस में उनके पास आ गए हैं।
हम्म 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 ठीक है।
अब वो जब उस चीज़ को कंपेयर करते हैं अपनी रियल रियल लाइफ से, अपनी सराउंडिंग से, तो उन उनको एक गैप फील होता है, क्योंकि ज़ाहिर है कि जो एक इमेजिनरी वो वर्ल्ड है या एक फेक वर्ल्ड, अब ये रियलिटी को वो फेस नहीं करते।
हम्म हम्म जी, फेक वर्ल्ड है। हाँ जी।
दूसरा, ये एसेंशली जो एज है ये मटेरियलिस्टिक है, तो उनको लगता है कि यूट्यूबर ज़्यादा पैसा कमाते हैं, टिकटॉकर ज़्यादा पैसा कमाते हैं, जबकि गवर्नमेंट जॉब्स में ज़्यादा पैसा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो उनको ये फाइनेंशियल इश्यूज़ भी फे, फेस करने पड़ते हैं।
ठीक है।
उनको लगता है कि जब एक यूट्यूबर है वो करोड़ों रुपए की नई गाड़ी ले रहा है, नए फ़ोन्स ले रहा है, जबकि हम तो आ, हमारे जो पेरेंट्स हैं वो गवर्नमेंट जॉब्स कर रहे हैं, उनके उनके पास तो उतने पैसे ही नहीं है।
हम्म आज तक नहीं ले सके हैं, हाँ।
एक वजह तो ये है।
हम्म
दूसरी वजह यह है कि हम सोशली तो कनेक्टेड हो गए हैं एक दूसरे से, लेकिन इंटरनली हम लोग आइसोलेट हो गए हैं।
हम्म हम्म हम्म
बच्चे एक दूसरे के आ, के साथ बातें नहीं करते, बल्कि वो मोबाइल्स में ही बिज़ी रहते हैं।
ठीक है।
आप अगर देखें तो हम सोशली तो कनेक्ट हो गए एक दूसरे से, लेकिन अपने आप को टाइम नहीं देते। जब हम अपने आप को टाइम नहीं देते तो हमें अपने बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचने का कोई मौका नहीं मिलता, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमारे इंडिविजुअल ऐसे होते हैं जो हमारे ख़ुद के सोचने से ही ख़त्म हो जाते हैं।
जी। मिलता, जी। बिल्कुल। और जो एक जो एक दिल की बात कहने वाला माहौल है ना, वो मुझे लगता है कि मिसिंग हो गया है कि आप घर आएँ तो आते ही आप सबसे पहले अपनी अम्मा को या अब्बा को या बहन को, जिससे भी आप क्लोज तरीन आप उसे बताएं कि ये हुआ, वो अच्छा भी था, बुरा भी था, आज ये हुआ, उसने ये कहा, मैंने ये किया, ये हो गया, ये मैं ये परेश, ये एलिमेंट नहीं रहा। हमने बात कर रहे हैं कि बच्चों को ये जो स्ट्रेस है जब वो कंपैरिजन में जाते हैं, आप चूँकि Student Counselor भी हैं और ये जो एक अटैचमेंट होती है कि वो अपनी एजुकेशन कंप्लीट करके और प्रैक्टिकल लाइफ में एंटर हो रहे हैं, इस जगह पे क्या इश्यूज़ हैं जिनका वो सामना करते हैं?
जी, जब वो स्टूडेंट लाइफ में होते हैं तो इतने सीरियस नहीं होते, उन्हें दुनिया की जो हकीकतें होती हैं और जो वर्क प्लेस पे इश्यूज़ वो फेस करने वाले होते हैं, उनका उनको अंदाज़ा नहीं होता।
हम्म
तो जब वो एक अपनी इस फ्री लाइफ से जब वो एक वर्क प्लेस में जाते हैं तो जाते ही उनको पहले तो कम्युनिकेशन के इश्यूज़ आते हैं, वो प्रॉपरली अपने आप को कम्युनिकेट नहीं कर पाते। फिर जो उनकी एक उनके दिमाग में बैठा होता है, ये जैसे आपने कहा कि दूसरों की तरक्की देखकर, तो उनके दिमाग में होता है कि हमें तो डेस्क जॉब मिलेगी, we will be managers pretty soon.
हम्म
लेकिन जब हकीकत इससे बरक्स होती है और ऐसा नहीं हो पाता, तो तब भी वो थोड़ा-सा एंग्ज़ायटी का शिकार होते हैं, स्ट्रेस का शिकार होते हैं।
हम्म
इसके अलावा वो ये देख रहे होते हैं कि उनके साथ जो लोग हैं शायद रेफ़रेंस से या सिफ़ारिश से बहुत बेहतर जो है वो जॉब्स हासिल कर पा रहे हैं और वो एक अपना तालीमी अच्छा तालीमी सफ़र के बावजूद उस लेवल तक नहीं पहुंच पाते।
हम्म।
तब वो फिर वापस आते हैं और हमसे फिर बात करते हैं, तो हम फिर उनको काउंसल करते हैं।
लेकिन इसकी कोई काउंसलिंग नहीं हो सकती, इसलिए कि जब आप ये देखते हैं ना कि यार उसका तो बाप जो है वो फलां फलां था, तो उसका वो जो बेटा है वो तो नहीं भी अच्छा था पढ़ाई में, अच्छी थी पढ़ाई में, तो they are settled, और और चूँकि वालिद के पास पैसा भी है तो आता भी बड़ी गाड़ी में है, और चूँकि बड़ी गाड़ी तो बड़ा स्टेटस, बड़ा स्टेटस तो सोसाइटी में इज्जत, और एक बच्चा जो स्ट्रगलर है, जो नए अपनी ज़िंदगी को शुरू से बनाना चाह रहा है, जिसके वालिदैन ने बड़ी मुश्किल से उसको पढ़ाया लिखा है, all they could do was कि उसको एक अच्छी एजुकेशन ले दे, उसके स्ट्रेस का जो अंदाज़ा है हम लोग नहीं लगा सकते।
हम्म। हाँ। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए कि वो ये भी फील कर रहा होता है कि यार मेरे पे इतना पैसा लगाया है, मेरे वालिदैन ने इतनी मेहनत की है, उनके मेरे से इतने ख्वाब उम्मीदें जुड़ी हुई हैं, वो फेलियर फील करता है, वो अपने आप को ये फील करता है कि आई आई फेल्ड, और ये जो एक फील है ना कि आई फेल्ड, ये उसको फिर तोड़ देता है।
हाँ।
ये ये उसको ये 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 जो एक फीलिंग है, दिस इज़ टोटली, और ये किसी भी इंसान को तोड़ने के लिए बहुत काफ़ी है कि वो ये फील करे कि वो फेल हो गया है। तो इसके बारे में मुझे बताइएगा कि how we can give them this kind of mental toughness के बेटे अगर किसी ने मोबाइल पकड़ा हुआ है आई समथिंग, तो वो मतलब अगर वो गलत तरीके से आया है उसके हाथ में, तो ये ना देखो कि फ़ोन कितना कीमती है, ये देखो कि इंसान कितना घटिया है।
हम्म।
बिल्कुल,
Don't look at the phone, look at the person. Phone पकड़ा पकड़ा जिसने हुआ हुआ है उसको देखो कि यार कितना घटिया आदमी होगा और कितना उसने गंद किया होगा कि इस फ़ोन को लेने के लिए।
मतलब टेकिंग थिंग्स राइट वे और wrong way is a different thing, हम उसको एजुकेट करना चाहिए।
hmm
और जो आप बात करिए, आई थिंक इस यहाँ पे आ जाता है रोल के Psychologist का रोल ये होता है कि आप एक इंसान है, स्ट्रेस हर इंसान की लाइफ में आएगा, या तो वो फॉर द मोमेंट होगा, कोई ट्रॉमा होगा, कोई रिलेशनशिप फेलियर होगा, कोई आ, हो सकता है फाइनेंशियल लॉस हो सकता है, loss of our loved one हो सकता है, बिल्कुल कोई लव्ड वन जो है वो जा सकता है, या कोई इकोनॉमिक स्ट्रेच आ सकता है।
आएगा, हम्म फाइनेंशियल लॉस होगा, हेल्थ लॉस, अब जैसे हम फवाद की बात कर रहे हैं, हाँ जी।
लेकिन अब बात यह है कि कोपिंग कैसे हो रही है और कोप कैसे कर रहे हैं।
हम्म
अगर तो कोपिंग ये हो रही है, जैसे कुछ लोग आते हैं और कहते हैं कि हमने स्मोकिंग स्टार्ट कर दी, हमने कोई ड्रग लेना स्टार्ट कर दिया, या हमें सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, जस्ट टू मेक the,
हम्म मैंने देखा है कि जिन लोगों को बताते भी नहीं है They never let anyone else know कि what they are actually thinking.
ये समटाइम्स ऐसा भी होता है।
बताते नहीं हैं वो कि वो किस इंतहा पे पहुंच चुके हैं।
बिल्कुल। तो हमारे पास जब वो आते हैं तो हम उन्हें कोपिंग के लिए बताते हैं कि आपने पॉजिटिव कोपिंग, अगर आपके पास कोई भी सिचुएशन है तो उससे निकलना कैसे है, उसके लिए डिफरेंट चीज़ें हैं।
हम्म
जैसे अगर वो बहुत ही सीरियस कंडीशन में आए हैं, लाइक लास्ट स्टेज पे आए हैं, तो वो मेडिकेशन रेफ़र होता है उनको कि मेडिकेशन ले ले।
हम्म
अगर वो माइल्ड स्टेज पे है तो फिर उनको थेरेपी या कोई भी इस तरह की टेक्निक्स बताई जाती है जिससे वो उस सिचुएशन में से निकल सके।
ठीक है।
अगर मॉडरेट है तो वो अपने आप को खुद ही मैनेज कर लेते हैं। हम उनको टेक्निक्स बताते हैं कि अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें, अपनी जो अपनी जो फोकस है, जो गोल्स है जो आपने सेट किए हुए लाइफ में, उनको चेंज करें। फॉर एग्जांपल अगर एक स्टूडेंट है और वो ये गोल रखता है कि मैंने आईफोन लेना है, तो उसका शॉर्ट टर्म गोल क्या होगा कि वो कोई जॉब या कोई भी अभी टास्क शुरू कर दे, अभी से स्टूडेंट लाइफ में ही कुछ अर्निंग के लिए हाथ पैर मारे, कुछ एफर्ट करे, कुछ अपना बिजनेस छोटा मोटा स्टार्ट करे।
हम्म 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 हम्म
मैडम बहुत सारे लोगों को गाइड करती है रिगार्डिंग the ये अपना जो भी सोशल मीडिया के थ्रू अर्निंग या कुछ भी, तो ये बहुत सारी चीज़ें जो आप उनको फिर गाइड करते हैं कि हाँ,
हम्म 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 ये अभी मैं जवेरिया आपसे पूछूंगी कि ये ज़रूर आपने पेरेंट्स को और बच्चों को बताना कि कुछ साइड हसल्स छोटे छोटे, लेकिन सिम्टम्स सिम्टम्स बताएं कि हमें कैसे पता चल जाना चाहिए कि बच्चा जो है वो अब दबाव का शिकार है, ही नीड्स और she needs help.
बजाय इसके कि वो स्ट्रेस फील करे ना। हाँ, सबसे पहले तो ये होता है कि वो आइसोलेशन आइसोलेशन में जाते हैं, आइसोलेट करते हैं खुद को फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल में अलग होना शुरू हो जाते हैं। आप देखेंगे कि मोबाइल फ़ोन पे एक्टिव नज़र नहीं आएंगे, सोशल मीडिया पे आपको एक्टिव नज़र नहीं आएंगे अगर वो एक्टिवली आते थे।
हम्म
और समटाइम ऐसा भी होता है कि वो आ रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा पोर्ट्रे कर रहे होते हैं कि they are happy, लेकिन बाकी टाइम में वो they are not performing well.
हम्म
फिर जो चीज़ें इंडिकेटर्स हैं, वो तीन इंडिकेटर्स होते हैं जो कि हमें ज़्यादातर प्रोमिनेंटली नज़र आ रहे होते हैं। एक उनकी पर्सनल लाइफ के पर्सनल लाइफ कैसी चल रही है, उसमें रिलेशनशिप्स कैसे डील कर रहे हैं। फिर उनकी सोशलाइजेशन के फ्रेंड्स के साथ कितना मीटअप्स कर रहे हैं, मिल रहे हैं नहीं मिल रहे। और अगर वो स्टूडेंट है तो एकेडमिक परफॉर्मेंस कैसी जा रही है। अगर वो वर्कर है, कोई जॉब करते हैं, तो उनकी ऑक्यूपेशनल जो सर्विसेज है वो परफॉर्मेंस है वो कैसी है।
हम्म परफॉर्मेंस है वो कैसी है? हाँ
और वहाँ से ये तीन इंडिकेटर्स हैं जो कि बहुत एविडेंट है। अगर कोई इंसान डिप्रेस है या किसी भी डिसऑर्डर के साथ है तो ये इफेक्ट होना शुरू हो जाते हैं।
ठीक है।
तो these are the alarming stages जहाँ पे हम कहते हैं कि these are the red flags basically, कि यहाँ पर आके हमें आइडिया हो जाता है कि ये इंसान जो है he is in problem.
हम्म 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 he need help, she need help.
अच्छा जी, और समटाइम ये चीज़ें Overlook हो जाती है।
Hmm
लाइक आप कहते हैं कि ये इसकी हैबिट है, ये सोशलाइज नहीं करता, या वर्क प्लेस पे लोग कहते हैं ये है ही ऐसा पुअर परफॉर्मर है, ये परफॉर्म ही नहीं करना चाहता, या घर में लोग कहते हैं कि नहीं बड़ा हो गया ना इसलिए इधर अलग अलग बैठता है, या इसकी हमसे बनती नहीं है, या अब नहीं बनती, या इसके दोस्त अच्छे नहीं है, और बहुत सारे रीजंस अब देना शुरू कर देते हैं।
hmm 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 हम्म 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 या पढ़ रहा है वो तो पढ़ रहा होता है कमरा बंद करके, तो वो इसमें हम हम जस्टिफाई कर रहे होते हैं उन चीज़ों।
जी बिल्कुल, हाँ, तो ये साइंस है जो कि फैमिली बहुत आसानी से हाईलाइट कर सकती है। और इवन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको देख कर ही आइडिया हो जाता है that they are depressed.
Right.
Facial expressions कैसे हैं, उनके बॉडी लैंग्वेज कैसी है, और आप उनको देख के आइडिया कर सकते हैं।
हम्म रिफ्लेक्सेस कैसे हैं, रिस्पॉन्स कैसा है, Right right.
बिल्कुल
अच्छा, जैसे हम आते हैं इन चीज़ों पे, मैंने दो बहुत इंपॉर्टेंट आपसे जो बातें करनी है। एक तो ये कि बच्चों की कैसे उनको क्या साइड हसल्स की तरफ लगाएं, और दूसरा जैसे तैयबा अभी बात कर रही थी ना कि ये साइन सिम्टम्स जो हैं ये आना शुरू हो जाते हैं और बच्चे जो हैं वो आइसोलेट करते हैं अपने सर्कल में, तो उसके बारे में भी जवेरिया मैं आपसे पूछूंगी कि how to help them there.
हम्म। ठीक है।
लेकिन उससे पहले हमें एक ब्रेक के लिए रुकना है, सो ब्रेक के बाद हम आ रहे हैं वापस।
आओ फिर से मुस्कुराए और मिलके गुनगुनाए, हैं गुमशुदा जो खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए। आओ फिर से मुस्कुराए, MorningWithFarah.